What is the length of an altitude of an equilateral triangle of side 8 centimetre? आपके पास एक equilateral triangle दिया है। Equilateral triangle क्या होता है? जिसकी सारी साइड्स आपके पास क्या होती हैं? इक्वल। इस पे हमने एक ऑल्टीट्यूड बनाया है। ऑल्टीट्यूड क्या होता है आपका? परपेंडिकुलर बनाते हैं हम एक साइड पे, उसकी आपको लेंथ निकालनी है। लेट्स से इसको हमने मान लिया x। अब आपको पता है equilateral triangle का जो ऑल्टीट्यूड होता है वो सामने वाली साइड को क्या करता है? दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। Equilateral triangle की ऑल्टीट्यूड हमारा सामने वाली साइड को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है, तो ये वाला पार्ट आपका कितना आ जाएगा? 8 साइड है आपकी टोटल, तो ये वाला पार्ट आपका कितना आ जाएगा? फोर, फोर सेंटीमीटर आपका ये वाला पार्ट आ गया। अब इस वाले triangle में क्या करिए आप, ये आपका राइट एंगल triangle है, तो ये आपका हाइपोटेन्यूज हो गया, ये आपका बेस हो गया, ये आपका क्या हो गया? परपेंडिकुलर। तो आपको क्या करनी है, सिंपली पाइथागोरस लगा के अपने परपेंडिकुलर की वैल्यू निकाल देनी है। हाइपोटेन्यूज हमारे पास 8 है, 8 सेंटीमीटर, बेस हमारे पास 4 सेंटीमीटर है, आपको परपेंडिकुलर की वैल्यू निकालनी है। तो परपेंडिकुलर का स्क्वायर आपके पास क्या होता है? हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर माइनस बेस का स्क्वायर। हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर क्या हो जाएगा? 8 का स्क्वायर दैट इज 64, बेस का स्क्वायर इज 16। अब 64 माइनस 16 आपके पास क्या आता है? 48 सेंटीमीटर। अगर परपेंडिकुलर का स्क्वायर 48 सेंटीमीटर है तो इस स्क्वायर को जब आप उधर लेके जाओगे तो आपके पास क्या बन जाएगा? अंडर रूट। 48 को आप कैसे लिख सकते हो? 48 को हम लिख सकते हैं 6 इंटू एट, सिक्स इंटू एट को आप 2 इंटू थ्री एंड 2 इंटू 2 इंटू 2 लिख सकते हो। अब इसमें से हम क्या करेंगे, इस 2 के पेयर को एंड इस 2 के पेयर को बाहर निकाल लेते हैं रूट से, तो आपके पास क्या आ जाएगा? 2 इंटू टू रूट थ्री एंड 2 इंटू टू रूट थ्री आपके पास क्या हो जाएगा? 4 रूट थ्री। तो आपके पास जो परपेंडिकुलर है वो आपके पास क्या आ गया? 4 रूट थ्री। परपेंडिकुलर की वैल्यू अपने पास क्या आ गई? 4 रूट थ्री। तो आपका इस में से, इन ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? सी ऑप्शन। सी में आपके पास दिया है 4 रूट थ्री सेंटीमीटर, तो परपेंडिकुलर की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई? 4 रूट थ्री सेंटीमीटर। इजी क्वेश्चन था, बट आपको बस एक प्रॉपर्टी याद होनी चाहिए कि इक्विलेटरल का जो ऑल्टीट्यूड होता है, equilateral triangle का जो ऑल्टीट्यूड होता है वो सामने वाली साइड को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। तो आप ये क्वेश्चन इजीली कर सकते हो।